नमस्कार दोस्तों, जिस तरह खाली पेट एक जंग नहीं लड़ी जा सकती, ठीक उसी तरह से एक आंदोलन में सूखे गले से आवाज नहीं बुलंद की जा सकती। हनुमानगढ़ में जो आंदोलन होने जा रहा है आज से दो दिन बाद, भाखड़ा के जो किसान हैं वो अपनी मांगों को लेके और नहर में पूरे पानी को लेके वहां पे धरना देंगे। उन्हीं सभी भाइयों को मेरी ओर से एक छोटा सा मैं तोहफा देना चाहूंगा। भाइयों, आप सबके जो पीने का जो पानी है उसकी व्यवस्था आपका ये भाई अरविंद सहारन करेगा। तो मेरे वहां पे जो ट्रक हैं वो पानी लेके पहुंच जाएंगे और जब तक आपका आंदोलन चलेगा उसमें पचास हजार रुपए की लागत से जो पीने का पानी है वो आपका भाई अरविंद सहारन देगा। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है कि इस आंदोलन में आप अपनी अगुवाई खुद करें और किसी नेता को ये ये जो आंदोलन है ये आप हाईजैक ना करने दें। ये नेता बहुत अमीर लोग हैं जिन लोगों को आपने सा, बहुत सालों से देखते आए हैं और आज तक इलाके के विकास के लिए इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया है। तो इस बार मैं चाहूंगा कि आप इस आंदोलन की अगुवाई खुद करें और हमारे जो भाई हैं राजेंद्र जी जानी, वो एक सी, सीमांत वो हैं किसान और आप ही के भाई हैं, आप ही के दोस्त हैं, तो वो इस आंदोलन की अगुवाई कर रहे हैं। तो आप सब उनके साथ कंधे से कंधा मिला के इस जंग में शरीक हों, इस इस धरने में शरीक हों और आपके गले ना सूखें और आपकी आपकी जो आवाज़ है वो बिल्कुल बुलंद रहे। इसके लिए आपका भाई अरविंद सहारन आपके पीने के पानी की जो व्यवस्था है वो यहाँ से करेगा। और मैं यहाँ पे बहुत दूर हूँ आप लोगों से, तो मैं अपनी ओर से फिलहाल इतना ही कर सकता हूँ दोस्तों। काश कि मैं वहाँ होता, अगर आपके पास होता तो आपके साथ कंधे से कंधा मिला के इस जंग को मैं भी लड़ता, लेकिन बदकिस्मती से मैं अभी विदेश में हूँ, तो इसलिए मैं चाहूंगा कि आप मेरी तरफ से ये छोटा सा तोहफा जो है वो कबूल करें। धन्यवाद।